नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है दोस्तों। सनातन धर्म से कांग्रेस परेशान है दोस्तों। नरेंद्र मोदी से कांग्रेस जो है बिल्कुल भी परेशान नहीं है। जब मैं ये वाक्य कहता हूँ ना दोस्तों, उसके पीछे कुछ कारण है और वो कारण मैं आपके सामने साथ में शेयर करूँगा। देखिए, कांग्रेस जो है उसने सनातन धर्म के फॉलोअर्स को या फिर हिंदूज हिंदूज़ को उन्होंने बड़े ही चतुराई से आज़ादी के बाद जो है ना दोस्तों, जातियों में बांट दिया। और जब जातियों में बांट दिया तो वो एक छोटे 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 कम्युनिटीज़ बन गए, चाहे वो आपके एस सी एस टी जो वो जातियाँ हैं, चाहे ओ बी सी हैं, चाहे वो आपके ब्राह्मण हो, चाहे राजपूत हो। तो आप देखेंगे कि हर जगह पे आप देखेंगे कि एक ब्राह्मणों का एक एक क्या बोलते हैं, संस्था बना हुआ है। उसी तरह से राजपूतों का भी एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है। उसी तरह से कुर्मी हो गया, चाहे जो भी एस सी एस टी और जो है, तो वो सब अपने अपने तरफ से जितने भी उनके जो प्रयास होते हैं, तो वो जो अपने अपने समुदाय को ही आगे बढ़ाने के लिए या फिर उनकी भलाई के लिए सारे के सारे कृत्य किए जाते हैं। लेकिन वो सारे के सारे जो कृत्य हैं वो टुकड़े टुकड़ों में हैं और उस इन सारे कृत्यों से जो जो सनातन धर्म है उसको जिस तरह से उसको आगे बढ़ाने के लिए कार्य किए जा रहे थे उनके फॉलोअर्स के द्वारा, वो नहीं हुआ। और उससे फ़ायदा क्या हुआ कांग्रेस को पॉलिटिकली, कि उन्हें एक ऐसा वर्ग मिल गया जिसे कि आपको भाव नहीं देना है। उस आपको पता है कि वो टुकड़े टुकड़े में है और जब तक वो टुकड़े टुकड़े में रहेगा तो वो हमारी जो पॉलिटिक्स है, जो हमारी जो सत्ता है, उसको वो चुनौती नहीं दे पाएगा। और पिछले काफ़ी समय से जब से आज़ाद हुआ है भारत, उसके बाद से कांग्रेस को एज सच उनकी जो रूल है या फिर जो उनका इन्फ्लुएंस जो है उसको कोई खास किसी ने चुनौती नहीं दी। 2014 में जब इलेक्शंस हुए दोस्तों, वहाँ उसके बाद जो नरेंद्र मोदी चुन कर आए, प्रधानमंत्री बने, तो नरेंद्र मोदी ने मेरे ख्याल से शायद इस गेम को बहुत ही अच्छे से समझा होगा, उसका अध्ययन किया होगा और उन्हें ये भी सोचा होगा कि भाई इसका काट क्या है, किस तरह से जो संपूर्ण हिंदू समाज है, सनातन के फॉलोअर्स हैं, उनको एकत्र किया जाए ताकि वो अपने धर्म के लिए बातें करें, अपने धर्म के जो है उस पर गर्व करें।
ठीक है, और कांग्रेस ने जब इनको टुकड़े टुकड़े में बांटा था ना दोस्तों, तो सब ग्रुप जो है एक दूसरे पर गाली गलौज किया करते थे। तो ये बात उनको, उन्होंने भारत भ्रमण किया है प्रधानमंत्री बनने से पहले, वो प्रचारक रहे आरएसएस के, तो उन्होंने इन सारी चीज़ों को बहुत ही नज़दीक से देखा होगा और उनमें कहीं ना कहीं ये बात रही होगी कि भाई हमें जो हमारा जो समाज है, सनातन समाज है, उसको एकत्र करना है, जिसमें जो ये जो ये त्रुटियाँ आ गई हैं उसको ख़त्म करना है। तो ये बात सही होगी। और कहीं ना कहीं जब वो बने ना दोस्तों, तो वो धीरे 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 इन्हीं सब पर एक के बाद एक के बाद एक कार्य करने लगे। चाहे वो काशी विश्वनाथ मंदिर का जो है जीर्णोद्धार किया गया, वहाँ पर पूरा काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बनाया गया, और उसके बाद जिस तरह से वाराणसी का कायाकल्प किया गया, उसके बाद आप अयोध्या का मामला देखिए, अयोध्या में मंदिर, भव्य मंदिर बनकर तैयार हो गया है, और उसके साथ साथ में वहाँ पे एयरपोर्ट, हवाई अड्डे, ये सारी चीज़ें वहाँ पे बनी। तो एक तरह से ये सनातन की इकोनॉमिक्स बनी और लोगों को लगा कि भाई देखिए तो हमारे धर्म के बारे जो ये मंदिर बने हैं उससे कितना लोगों को फ़ायदा हो रहा है। और उसके बाद जो है ना दोस्तों, वहाँ से लोगों को ना उन्होंने फिर अपने जो धर्म है ना दोस्तों, उसके बारे में जो उन्होंने अपनी किताबों में पढ़ा था, जिसमें कि ढेर सारी जातिवादी और अगड़े पिछड़े और ये सब का है, लेकिन जब उन्होंने देखा कि भाई ये सारी जो चीज़ें बन रही हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, तो हिंदू जो है धीरे धीरे खड़ा होना चालू किया। और जब वो खड़ा होने लगा दोस्तों, तो जब आदमी के पास उसके गले में थोड़ी सी आवाज़ आने लगी और वो सवाल पूछने लग गया। और जब वो कांग्रेस से सवाल पूछने लगा वो, तो कांग्रेस जो है धीरे धीरे असहज होने लगी। और कांग्रेस पिछले दस साल में ये समझ नहीं पा रही है कि इस इन सवालों के जवाब जो है वो कैसे दे।
वो जब भी प्रधानमंत्री मोदी कुछ भी अपने धर्म से संबंधित काम करते हैं, चाहे वो अयोध्या मंदिर का जो शिलान्यास और उसके बाद फिर उसका उद्घाटन करने की बात हो, चाहे वाराणसी में जो मंदिर, काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर उसके उद्घाटन की बात हुई, ठीक है, चाहे वो क्या कहते हैं तमिलनाडु में जो मंदिर है वहाँ पे चाइनीज़ प्रेसिडेंट को लेके गए। और इस तरह से आ, उसके बाद फिर आ, आपने अयोध्या का मंदिर शिलान्यास होने से पहले जिस तरह से वो तमिलनाडु के बहुत सारे जो मंदिर जो जहाँ से कि जो कि भगवान राम से संबंधित रहे हैं उनके दर्शन करने गए। और जिस तरह से भारत में काफ़ी सारे जगहों का आ, क्या बोलते हैं काफ़ी उनके डेवलपमेंट किया गया, चाहे वो आपका केदारनाथ हो, चाहे अमरनाथ हो, जिस तरह से वहाँ पर सुविधाएँ बढ़ाई गई, चाहे चार धाम है उसके लिए जिस तरह से सुविधाएँ, चाहे रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे जो भी वहाँ पर टेंपल के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, उज्जैन का जो कॉरिडोर बन रहा है, बना है, इन सब के बारे में। तो ये कहीं ना कहीं ये जितने भी सारी जो एक्टिविटीज़ हुई दोस्तों, उसने जो सनातन के जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने वो इन चीज़ों पे देखने पे मजबूर किया कि भाई हमें तो एक ऐसे जगह पे फंसा दिया गया था, तोड़ तोड़ के रखा गया था, हमें इस बात की आज़ादी नहीं थी कि हम एक सनातनी बनकर सोच सकें। हम जब भी सोच रहे थे तो हम एक ब्राह्मण बन के सोचते थे, एक एस सी एस टी का व्यक्ति बनकर सोचते थे। ये सारी चीज़ें उन्होंने देखा, सुना और उसके साथ साथ दोस्तों जो है हिंदू समाज जो है वो ये भी देखता देखा उसने कि किस तरह से कांग्रेस ने पिछले सत्तर सालों से जिस तरह से राज किया, उस तरह से जिस तरह से उसने राज किया, उसने तो पहले एक तो देश का बंटवारा किया है धर्म के आधार पर, उसके बाद उसने देखा कि भाई धर्म के आधार पर बंटवारा होने के बाद भी हिंदुओं को कुछ भी नहीं मिला, क्योंकि वापस इन्होंने सेकुलर देश बना दिया। और सेकुलर देश बनाने के बाद भी जो मुस्लिम्स हैं उनको फिर से वापस आ, क्या बोलते हैं फर्स्ट क्लास सिटीजन बना दिया, उनकी सारी की सारी बातें मानी जाने लगी। और इस्लामिक इस्लामिक फोबिया के नाम पर वापस हिंदुओं को ही दबाया जाने लगा। एंटी एंटी कम्युनल बिल आने लगे, लाए जाने लगे, जिसमें कि ये कहा गया कि जब भी कोई दंगा होगा तो उसमें जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है वही दोषी ठहराया जाएगा। तो उसने बोला कि भाई ये कैसी बात है, ठीक है। तो वहाँ पर भी हिंदू बात करने लग गया। उसके बाद हिंदू ने ये भी देखा कि भाई हिंदू कोड बिल तो कांग्रेस लेके आ गई, जवाहरलाल नेहरू लेके आ गए, लेकिन जो 1933 या 1938 से जो शरिया जो ब्रिटिशर्स लेके आए थे उसको ना तो छेड़ा गया, ना उसको बदला गया, कुछ भी नहीं किया गया। और कहा गया कि भाई जब समाज के अंदर से ऐसी कोई आवाज़ उठेगी तो हम सोचेंगे उसके बारे में। तो हिंदू ये देख रहा है कि भाई यहाँ पर तो स्पेशल प्रिविलेजेस मिले हुए हैं, दिए जा रहे हैं, तो हिंदू उस पर सवाल उठाने लग गया। ठीक है। उसके बाद उसने देखा कि भाई यहाँ पर तो सिर्फ कहने के लिए वो माइनॉरिटी हैं, लेकिन वो तो सेकंड लार्जेस्ट मेजॉरिटी हैं। 20 से 25 करोड़ की जनसंख्या दोस्तों माइनॉरिटी तो हो नहीं सकती है। आपकी हो दो सौ, दो करोड़, तीन करोड़, एक सौ बीस में से कहें तो भाई वो भी उस पर भी बात करने लग गया। फिर कांग्रेस के जो ऐसे ऐसे कृत्य थे जो कि हिंदुओं के ऐसे विरोध में थे, तो उस पर भी उस पर जो है परत दर परत उठने लगी। हिंदू जो संस्था थे, धर्म क्या जितने भी मंदिर मंदिर थे, उस पर सरकार का कंट्रोल, बड़े बड़े मंदिरों पर, छोटे छोटे मंदिरों पर भी। मुस्लिम्स है चाहे जो आपके चर्चेस हैं उनसे भाई आपको उनको बिजली का बिल भी नहीं देना पड़ता, उनसे टैक्स नहीं लिया जाता है। और यहाँ पर हिंदुओं से टैक्स भी लिया जाता है, बिल भी किया जाता है। उसके बाद उसने हिंदुओं ने देखा कि भाई यहाँ पर तो वक्फ बोर्ड भी है, और उस वक्फ बोर्ड में जो काम करने वाले जो लोग हैं, मौलवी जितने भी लोग हैं, वो सरकारी एम्प्लॉयज़ बने हुए हैं। तो वही बोला कि भाई ये कैसे है। उसके बाद हिंदू ये भी देखा उसने कि भाई हर एक बहुत सारे स्टेट्स में आपके मौलाना मंदिर मस्जिद के जो मौलाना है और उसके साथ में जो सहायक है, उन सबको आप सर एज ए सरकारी नौकर की तरह आप उनको सैलरी भी दे रहे हो। उसके बाद फिर वो भी ये भी देख रहा है कि भाई जो हमारा ओबीसी जो रिजर्वेशन दिया गया है सनातन धर्म के जो पिछड़े लोग हैं, उसमें भी आपने मुस्लिमों को पिछड़ी जाति बनाकर सबको घुसेड़ दिया।
तो हिंदू देख रहा है और वो समझ रहा है। और जब भी हिंदू कोई, जब भी मोदी जी कोई काम सनातन से संबंधित करते हैं तो वो इन सारे मुद्दों को कहीं ना कहीं से हिंदुओं के हिंदुओं के मन में जगाता है कि हमारे साथ एक अन्याय हो रहा है। अन्याय के साथ साथ वो ये भी सोचता है कि हमें इसके खिलाफ आवाज़ उठानी है और कांग्रेस से इन सवालों के जवाब मांगने हैं। और उसके साथ साथ वो ये भी देखता है कि भाई हमारा जो धर्म है कितना विस्तृत, कितना बड़ा है, कैसा, कितना उदार है और उसे अपने धर्म पर गर्व भी होता है। और समय आज के जो है इंटरनेट के ज़माने में वो दूसरे धर्मों के बारे में भी जानता है, उनके बारे में सुनता है, पढ़ता है, तो वो क्वांटिटेटिव स्टडी भी कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद जो है उस पर अपने निर्णय भी ले रहा है और एकत्र भी हो रहा है। ऐसा नहीं है कि जो अभी भी जो समाज जो है एस सी एस टी या फिर इन सब में टूटा हुआ नहीं है, लेकिन धीरे धीरे जो है सनातन धर्म के जो लोग हैं वो एक क्या बोलते हैं एकता वाला भाव जो है वो लेके आ रहे हैं। वो अपने धर्म पर गर्व करना चालू कर रहे हैं। और ये ही दोस्तों कांग्रेस की सबसे बड़ी परेशानी है। नरेंद्र मोदी कोई परेशानी नहीं है। अगर नरेंद्र मोदी कल इन सारी चीज़ों पर काम करना बंद कर दें तो कांग्रेस सबसे ज़्यादा खुश है कि उसको कोई परेशानी नहीं है। लेकिन नरेंद्र मोदी जो काम कर रहे हैं उससे जो एक हिंदू है अपने हिंदू होने पर गर्व कर रहा है, वो एकत्र हो रहा है, वो एक होकर वोट दे रहा है, क्योंकि उसे लग रहा है कि अगर मैं एक होकर वोट नहीं दूंगा तो ये मुझे तोड़ देंगे। और यही कारण है दोस्तों कि जितने भी कांग्रेस हैं, चाहे ममता दीदी हैं, चाहे क्या बोलते हैं आपके समाजवादी पार्टी के लोग हैं, चाहे जितने भी विपक्ष के लोग हैं, उन्हें इसी बात का डर है। और जब नरेंद्र मोदी साधना के लिए जाते हैं कन्याकुमारी तो उन्हें लग रहा है कि भाई जो हिंदू हैं वो ये देखकर कहीं ना कहीं उनके अंदर जो हिंदू वाला भाव है ना, वो कहीं दोबारा थोड़ा भी जाग ना जाए। वो उनको इस बात से परेशानी है। उनको नरेंद्र मोदी से कोई परेशानी नहीं है, उनको परेशानी जो है सनातन से है।
और किसी चीज़ से नहीं है दोस्तों। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो कृपया कमेंट ज़रूर करें, मुझे बहुत अच्छा लगे, और हो सके तो लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।